नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। किसका होगा राज तिलक में आपका स्वागत है, क्योंकि सबसे तेज, सबसे सटीक और सबसे विश्वसनीय नतीजे पांच राज्यों की इस सियासी घमासान में आपको आज तक पर मिलेंगे। लगातार कवरेज, ग्राउंड रिपोर्ट्स, नतीजे सबसे पहले आपके पास हम लेकर आए हैं आज तक पर लगातार कवरेज। बने रहिए हमारे साथ। लेकिन पांच राज्यों के इस चुनाव में, जिसमें मध्य प्रदेश है, rajasthan है, छत्तीसगढ़ है, Telangana है, Mizoram है, क्या है बड़ी बातें, उनके साथ शुरुआत करते हैं, क्योंकि ये बातें तय करेंगी दो हज़ार उन्नीस की राह। पांच राज्यों में थोड़ी ही देर में वोटों की गिनती शुरू होने वाली है। आठ बजे से मतपेटियां खुलेंगी और मतों की गिनती शुरू होगी। पहले पोस्टल बैलेट की गिनती की जाती है, जो कि अक्सर ऐसे अधिकारी होते हैं जिनकी ड्यूटी लगती है, इसीलिए वो पहले वोटिंग कर देते हैं। कांग्रेस का जयपुर दफ्तर रोशन, लड्डू तैयार है, कमलनाथ के पोस्टर तक लग गए हैं मध्य प्रदेश में कि उनके नेतृत्व में ही सरकार बने। लेकिन दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी आश्वस्त है कि मध्य प्रदेश, rajasthan और छत्तीसगढ़ में उनकी सरकार वापसी कर पाएगी। किसके दावों में कितना दम, पांच राज्यों की तस्वीरों के साथ शुरुआत कर रहे हैं। आज वसुंधरा राजे हो, शिवराज सिंह चौहान हो, रमन सिंह हो, टी आर एस की तरफ से के सी आर हो Telangana में, सबके लिए कयामत की रात बीती होगी और दिन किसका कयामत भरा होगा, इसी बात का इंतजार है। लेकिन दो हज़ार उन्नीस से अगर इसको जोड़ के देखिएगा तो याद रखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर बी जे पी अध्यक्ष अमित शाह, राहुल गांधी से लेकर तमाम जो बड़े नेता हैं, कमलनाथ से लेकर सिंधिया, उधर सचिन पायलट, अशोक गहलोत, सबने पूरी ताकत झोंकी है। उन सब पर आज नजर रहेगी, क्योंकि उन सब के लिए कैसी रात बीती होगी आप अंदाजा बस लगा सकते हैं। कमलनाथ जो दावेदार हो सकते हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से मुख्यमंत्री पद के लिए, कमलनाथ की तस्वीरें आप देख रहे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया, ये तो हो गई मध्य प्रदेश की बात। उधर rajasthan में ये शिवराज सिंह चौहान, इनके लिए भी आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण। चौथी बार सरकार में वापसी की कोशिश रमन सिंह के लिए। इधर वसुंधरा राजे पर आ जाइए और दूसरी तरफ सचिन पायलट और अशोक गहलोत। चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं, क्योंकि हमारे तमाम रिपोर्टर्स ग्राउंड जीरो पर सुबह छह बजे से ही मौजूद हैं। पता नहीं सुबह की रोशनी अभी नहीं हुई है, लेकिन आज के दिन की रोशनी किसके घर तक पहुंचेगी। सबसे पहले आपको लिए चलते हैं शरद हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जयपुर से जुड़ रहे हैं। रवीश पाल सिंह हमारे साथ भोपाल से जुड़ रहे हैं। सुनील नामदेव रायपुर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शरद, सबसे पहले आपके पास आते हुए, अभी तो भोर भी नहीं हुई है, लेकिन इन सब के बीच शरद नजर होगी रानी पर खास तौर पे, क्योंकि rajasthan से जो नतीजे आएंगे उसका जिक्र हर जगह पर होगा। ये वही धरती है जहां से बजरंग बली का नाम लिया गया था। शरद।
जी अंजना, देखिए अभी कांग्रेस जो है वो चैन की नींद सो रही है। सचिन पायलट और अशोक गहलोत के गेट तो नहीं खुले हैं, लेकिन देख सकते हैं वसुंधरा राजे के यहाँ हलचल दिखाना चाहेंगे आपको। भगवान भरोसे है। एग्जिट पोल के बाद जो नतीजे दिखाए जा रहे हैं, जो बताए जा रहे हैं, अनुमान लगाए जा रहे हैं, उसके बाद भगवान भरोसे, भगवान पर ज्यादा भरोसा दिख रहा है। यहाँ से गाड़ियां लग गई है और सात बजे यहाँ से निकलेंगी वो त्रिपुरा त्रिपुरा सुंदरी मंदिर में जाकर बैठेंगी बांसवाड़ा में।
ओहो
करीब एक घंटे का सफर है, यहाँ से अपने फ्लाइट से जाएंगी वो चौपर से, और जब तब तक मंदिर में ही कैद रहेंगी जब तक रुझाने आने शुरू नहीं हो जाएंगे। और जब उनको लगेगा कि हमारी जीत मिल रही है तब वो जयपुर आएंगी। ऐसा कहा जा रहा है कि ग्यारह बारह बजे तक वो मंदिर के अंदर रहेंगी। तो एक तरह से आ, कल कह भी रही थी कि जितने एग्जिट पोल हो रहे हैं आ, मुझे उन पर भरोसा नहीं है, मेरा तो ऊपर वाला है, मैं ऊपर वाले से मांगने जा रही हूँ, क्या पता वो खुद दे। लेकिन कांग्रेस कह रही है कि इतना ख्याल अगर जनता के पास गई होती तो आ, भगवान भरोसे नहीं रहना पड़ता। लेकिन जिस तरह से आप जिक्र कर रही थी अंजना की इस चुनाव में, ये चुनाव बहुत आ, अलग मायने में गिना जाएगा कि rajasthan का चुनाव था, लेकिन rajasthan का चुनाव एक कम दिख रहा था। जैसा कि आपने जिक्र किया कि हनुमान जी की जाति, राहुल गांधी का गोत्र, भारत माता, फतवा, कुंभकर्ण, सारे पात्र आ गए सिवाय rajasthan के लोगों के और rajasthan के लोगों के मुद्दों के।
हम्म
तो ऐसा लग रहा था कि बीजेपी जो है वो नैरेटिव चेंज करने की लगातार कोशिश कर रही थी और कांग्रेस आ, आ, अपने ही मुद्दों में उलझती जा रही थी। लेकिन जब ग्राउंड पे हम बात कर रहे थे तो लोग कह रहे थे कि हमें इन मुद्दों से फर्क नहीं पड़ता, हमें तो अपने पानी, बिजली, सड़क, रोजगार, ये हमारे मुद्दे हैं और इसी इन्हीं मुद्दों पर हम वोट डालने जाएंगे। तो यकीन मानिए कि आज जो रिजल्ट आने वाला है इन्हीं मुद्दों पर आने वाला है। ये जितने आ, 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 मीडिया में या फिर रैलियों में चर्चे हो रहे थे वो सारे मुद्दे गौण हो जाएंगे, क्योंकि एक तरह से रिजल्ट जो भी आए, लेकिन अगर हम मैदान में थे वहां जो एक नाराजगी दिख रही थी वसुंधरा राजे का, वो बीजेपी के अमित शाह और नरेंद्र मोदी की सभाओं था, उस, उस, उस पर उसका असर दिखने लगा था। ये लोग वसुंधरा राजे का नाम तक नहीं ले रहे थे रैलियों में, आपको याद होगा लास्ट आखिरी दो दिनों में तो किसी रैली में नाम नहीं लिया था।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो एक कहा जा सकता है कि rajasthan का यह चुनाव अपने आप में अजीब ढंग से लड़ा गया और आज के बाद अगर कांग्रेस जीतती है तो यहाँ पर एक नई लड़ाई और शुरू होगी अंजना, अशोक गहलोत और सचिन पायलट का।
हम्म
दोनों ही मैदान छोड़ने के लिए तैयार नहीं है और जैसा कि आपने भी बातचीत किया था, बातचीत में साफ हो गया था कि दोनों ही पीछे हटने वाले नहीं है, यानी कि मुकाबला जोरदार होगा और राहुल गांधी के नेतृत्व की परीक्षा जो होगी वो अब शुरू होती है।
हाँ
अभी तक तो बीजेपी के खिलाफ नाराजगी थी, लोग घरों से निकले, अगर वोट देते हैं कांग्रेस के लिए तो उसके लिए निकले हैं, लेकिन राहुल गांधी के नेतृत्व की परीक्षा अब होगी। कांग्रेस के अंदर के घर के जो झगड़े हैं उसको कैसे सुलझाते हैं और उसमें आगे कैसे बढ़ते हैं, वो देखना बहुत दिलचस्प होगा। जी अंजना।
बिल्कुल। और अब अभी तक कम से कम उस उस आ, अंदर के बवाल पर ढक्कन लगाने में वो कामयाब रहे। आ, कौन सा मंदिर कहा आपने, कहाँ जा रही है वसुंधरा राजे?
ये ये अंजना त्रिपुरा सुंदरी मंदिर है बांसवाड़ा में और अशोक गहलोत अक्सर मजाक उड़ाते हैं उनका कि जब वो जीत जाती हैं तो वो जो देवी माता है त्रिपुरा सुंदरी वो अक्सर खोजा करती है वसुंधरा राजे की वो कहाँ चली गई।
त्रिपुरा सुंदरी।
आ, लेकिन आ, ये कहा जाता है पिछली दो बार से उनका एक रूटीन रहा है कि जब भी रिजल्ट आना होता है सुबह आ, करीब पाँच साढ़े पाँच बजे जग जाती हैं, पूजा पाठ करती हैं और पूजा पाठ करने के बाद ये सीधे त्रिपुरा सुंदरी मंदिर है बांसवाड़ा के जो गुजरात की सीमा पर है वहां चली जाती हैं और वहां मंदिर में अंदर बंद करके बैठी रहती हैं।
हाँ। हाँ।
मंदिर में इनके सिवा कोई नहीं रहता। और जब वहां से रुझानों के बारे में जब जब इनके लोग वहां बताते हैं कि ऐसा रुझान आ रहा है तब वो मंदिर से बाहर निकलती हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
जब उनका मूड ठीक रहता है तो दो चुनाव में देखा है कि उनका मूड ठीक रहा है तो बात की है, वरना वो सीधे जयपुर निकल आती हैं। जी।
ठीक है। दिलचस्प बात आपने ये बताई है, यही सार भी है। वसुंधरा राजे फिलहाल भगवान भरोसे, लेकिन जनता का भरोसा किस पर, यही जानने के लिए आपको लिए चलते हैं। रवीश पाल सिंह हमारे साथ भोपाल से जुड़ रहे हैं। रवीश, यहाँ की लड़ाई भी कम दिलचस्प नहीं है। एक तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया और कमलनाथ हैं, जिनको लेकर किसी तरह से यहाँ तक राहुल गांधी पहुंचे। आज नतीजों का इंतजार। कौन से मंदिर जा रहे हैं शिवराज?
देखिए, अगर बताएं कि शिवराज सिंह चौहान जो है वो भोपाल में ही है। आज जब भी भोपाल में रहते हैं शिवराज सिंह चौहान तो वो यहाँ पे माता मंदिर है, वहाँ जरूर जाते हैं। तो ये माना जा रहा है कि आठ बजे जब मतगणना शुरू होगी उससे पहले शिवराज सिंह चौहान मंदिर जाएं।
हम्म
हालांकि उनके घर में भी लंबा चौड़ा एक पूरा इंतजाम रहता है, वहाँ पर भी मंदिर है, वो अक्सर वहाँ पर पूजा करते हैं। और आज क्योंकि वो खुद भी बुधनी से प्रत्याशी हैं, लेकिन फिलहाल बुधनी तो वो नहीं जा रहे हैं, भोपाल में वो रहेंगे, अपने घर पर पूजा करेंगे और हो सकता है उसके बाद वो माता मंदिर के लिए निकले, जो कि एक प्रसिद्ध मंदिर है भोपाल का। लेकिन बात जो आपने एक और की है वो ये कि लड़ाई जो अब तक थी, जैसा कि शरद ने भी बताया जयपुर में, कि जो लड़ाई अब तक थी वो तो सिर्फ इस खिलाफ थी कि पंद्रह साल हो गए मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को, तो उसके पक्ष में या विपक्ष में वोट गया नहीं, उसका फैसला अब आएगा। लेकिन जो दूसरी लड़ाई है जिसकी बात उन्होंने कही शरद जी ने भी, कि जो राहुल गांधी के नेतृत्व की अग्नि परीक्षा है वो वाकई में अब शुरू होगी, क्योंकि अगर वहां पे अशोक गहलोत और सचिन पायलट है तो यहां पर भी कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया है। जाहिर सी बात है अनुभव ज्यादा कमलनाथ के पास है, लेकिन युवा चेहरा जो है वो ज्योतिरादित्य सिंधिया है। और यहाँ पे भले ही कमलनाथ के नाम के पोस्टर लग चुके हैं मध्य प्रदेश के अलग अलग शहरों में मुख्यमंत्री बनने के लिए, लेकिन जब नतीजे आएंगे और वाकई में यदि कांग्रेस यहाँ जीत जाती है, हालांकि अभी तो कड़ी टक्कर हमने एग्जिट पोल में दिखाई है, लेकिन अगर कांग्रेस वाकई जीत जाती है तो एक दूसरी लड़ाई शुरू हो जाएगी और वो यही रहेगी कि आखिरकार मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव भी आने हैं और राहुल गांधी को अपनी टीम केंद्र में भी मजबूत रखनी है। ऐसे में ये एक बड़ा सवाल होगा।
जी
लेकिन कयामत की रात ये बीती है, हालांकि कांग्रेस ने एग्जिट पोल के बाद लगभग ये तय मान लिया है कि मध्य प्रदेश में पंद्रह साल का उसका जो सत्ता का वनवास है वो खत्म होने जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से एग्जिट पोल में नेक टू नेक फाइट बताई गई है, कहीं ना कहीं ये चिंता की विषय कांग्रेस के लिए भी हो सकती है, लेकिन उतनी ही चिंता की विषय बीजेपी के लिए भी फिलहाल ये बना हुआ है। जी।
बिल्कुल, आप बने रहिए रवीश हमारे साथ। कौन से मंदिर नहीं गए? महाकाल से राहुल गांधी ने शुरुआत की थी, वो पीताम्बर पीठ भी गए, कामतानाथ मंदिर भी गए, चित्रकूट। इन सब के बीच वो तस्वीरें भी हमें दिखानी चाहिए, क्योंकि अगर आरती करते हुए कहीं नजर आते थे, नर्मदा की भी आरती करते नजर आए, तो राहुल गांधी के एक तरफ कमलनाथ, एक तरफ ज्योतिरादित्य सिंधिया। अब तो फैसले की घड़ी आ सकती है अगर एग्जिट पोल के अनुमान नतीजों में तब्दील होते हैं। बहरहाल हमारे साथ हमारे सहयोगी सुनील नामदेव रायपुर से जुड़े हुए हैं। सुनील, यहां पर भी एग्जिट पोल के अनुमानों से रमन सिंह की तो पूरी तरह से नींद उड़ी हुई होगी, क्योंकि उनको लग रहा था ऐसा कि छत्तीसगढ़ तो मैं बचा लूंगा।
जी अंजना, मुख्यमंत्री रमन सिंह जब रूबरू हुए हम लोगों से तो उन्होंने साफ किया कि वो चौथी बार सत्ता में काबिज होंगे और विकास के मुद्दे पर जनता ने उन्हें वोट दिया है, ऐसा मुख्यमंत्री रमन सिंह का दावा था। लेकिन जो एग्जिट पोल आया, जिस तरह से हमने दिखाया कि कांग्रेस ने एक तप, एक तरफा बढ़त हासिल की है, उसके बाद से राजनीतिक गलियारा गरमाया हुआ है। चूंकि छत्तीसगढ़ में मात्र नब्बे सीट है, तो तमाम जो कांग्रेस के विरोधी दल है, चाहे बीजेपी हो या अजीत जोगी की पार्टी जनता कांग्रेस हो, दोनों को लग रहा है कि ग्राउंड जीरो पर वो किंग मेकर की भूमिका निभाएंगे।
हाँ।
और पहले जोगी ने इस बात के अंदेशा जाहिर किया था कि बीजेपी के जो है कहीं तोड़फोड़ कर सकती है, लेकिन बाद में उन्होंने एक बयान दे दिया कि वो अगर जरूरत पड़ी तो बीजेपी के साथ सरकार बना सकते हैं। तत्काल इसकी प्रतिक्रिया हुई, चुनाव के पूर्व, मतदान के पूर्व उनका यह बयान आया था एक दिन पहले। उसके बाद अजीत जोगी ने बारह धर्म ग्रंथों की कसम खाकर कहा कि वो किसी भी सूरत में बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे। लेकिन इस वक्त मेरे साथ यहां काउंटिंग सेंटर में बीजेपी के, कांग्रेस के और अजीत जोगी की पार्टी के पोलिंग एजेंट मौजूद हैं, काउंटिंग एजेंट मौजूद हैं, जिन्होंने पोलिंग करवाई है और अब जो ईवीएम मशीन के सामने अपना खुद मौजूद रहेंगे और वोटों की गिनती करवाएंगे। इन लोगों को उम्मीद है कि मुकाबला कांटेदार है। अंजना, आप अनुमति दें तो मैं बीजेपी के काउंट कांग्रेस के काउंटिंग से जो एजेंट है उनसे बात करूं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
सर, कितनी उम्मीद है आज के दिन?
बहुत उम्मीद है हम पूरी बहुमत से पैंसठ सीट लाकर कांग्रेस सरकार बनाएंगे और भारतीय जनता पार्टी के जो दमनात्मक रवैया था उससे मुक्ति देंगे छत्तीसगढ़ सरकार।
कांग्रेस का कहना है कि दमनात्मक बीजेपी के उससे मुक्ति मिलेगी। अजीत जोगी क्या वाकई में किंग मेकर की भूमिका में होंगे?
हमारे माननीय श्री अजीत जोगी जी किंग तो पहले से ही हैं, अब मेकर की भूमिका वो समय आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि किंग मेकर कैसे बन रहे हैं वो।
लग रहा है बीजेपी अपना किला बचा पाएगी?
जी निश्चित, बिल्कुल। विगत पंद्रह सालों से जो डॉक्टर रमन सिंह ने जो अपना जो विकास के जो गढ़ गढ़े हैं छत्तीसगढ़ में, उसका परिणाम हमको मिलेगी और जनता उत्साहित है।
अंजना, यहां पर कार्यकर्ता बहुत उत्साहित हैं काउंटिंग को लेकर, चूंकि अभी तक का जो ट्रेंड रहा है छत्तीसगढ़ में वो कम सीटों का रहा है, मात्र नब्बे सीट रही है।
हम्म हाँ।
लिहाजा बीजेपी और कांग्रेस के सा, सामने बिल्कुल नेक टू नेक फाइट रही है। लेकिन इस बार अजीत जोगी की पार्टी ने बीएसपी के साथ जो गठबंधन किया है उससे उन्होंने करीब बाईस सीटों पर को प्रभावित किया है।
ठीक है,
बीजेपी का मानना है कि जो अजीत जोगी की पार्टी ने कांग्रेस का नुकसान किया है, इससे वो जीत की तरफ बढ़ जाएगी। अंजना।
ठीक है। हमारे साथ दो दिल्ली से भी हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं। मौसमी हमारे साथ जुड़ गई है कांग्रेस दफ्तर के बाहर से और हिमांशु बीजेपी दफ्तर से। लेकिन उससे पहले एक बार आपको जरा आशीष के पास लिए चलते हैं, क्योंकि तेलंगाना में हैदराबाद से वो मौजूद है। और आपसे आशीष मेरा सवाल यह यही है कि बीजेपी ने कोशिश की थी कि वो केसीआर की तरफ फिर से जरा हाथ बढ़ाए, लेकिन ओवैसी ज्यादा पक्के साथी निकले ऐसा लग रहा है। वहां के सियासी बवाल में क्या होता दिख रहा है, क्योंकि हमारे एग्जिट पोल ने तो अनुमान में केसीआर को आगे दिखाया है।
अंजना अंजना आप बिल्कुल सही बोल रही हैं। हम इस समय असदुद्दीन ओवैसी के निवास स्थान पे मौजूद हैं। पीछे हमारा असदुद्दीन ओवैसी का निवास स्थान है, एक काफ़ी भव्य बंगला हम कह सकते हैं। कल आ, जब असदुद्दीन ओवैसी मोटरसाइकिल पर सवार होकर केसीआर से, जिनकी पार्टी का चुनाव चिन्ह कार है, तो वहां से मिलने पहुंचे और मिलने के बाद उन्होंने साफ किया कि वो साइकिल की सवारी बिल्कुल नहीं करने वाला, साइकिल टीडीपी का चुनाव चिन्ह है। उन्होंने कहा कि उनकी मोटरसाइकिल कार के साथ साथ रास्ते पर का, का सफ़र तय करेगी।
हम्म
जाहिर तौर पर असद असदुद्दीन ओवैसी ने ये ये साफ कर दिया है कि उनकी प्रायोरिटी, उनका उनका जो मुख्य साथी होगा वो टीआरएस होगा, तेलंगाना राज्य समिति होगी, केसीआर होंगे।
हाँ
लेकिन कांग्रेस इधर अभी भी अपने आ, सारे विकल्प खुले हुए रखी है। कांग्रेस के नेता संपर्क में हैं असदुद्दीन ओवैसी के, ऐसे हमें जानकारी मिल रही है। और किस करवट ये ऊट बैठेगा, रिजल्ट जब आएगी, क्या रिजल्ट आ रहे हैं, अगर हंग असेंबली के की सूरत बनती है और केसीआर की पार्टी टीआरएस अगर चालीस पैंतालीस के बीच में रुकती है तो जाहिर तौर पे आ, उस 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 मुकाम पे असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एमआईएम को निर्णय लेने में काफ़ी सोच विचार करना पड़ेगा। और वहां पर कांग्रेस के नेता मानते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी उनकी तरफ आ सकते हैं।
बिल्कुल। आशीष, पता है आशीष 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 सबसे दिलचस्प बात यह है सबसे दिलचस्प बात यह है आशीष कि कि हैदराबाद में रहते हुए असदुद्दीन ओवैसी देश के सबसे जो बड़े सियासी सुलगते हुए मुद्दे हैं उनको हवा दे देते हैं, और फिर राष्ट्रीय चर्चा में वो एक छोटी पार्टी नहीं बल्कि एक बड़ी पार्टी के रूप में एक ऐसा चेहरा बन जाते हैं जो मौसमी राहुल गांधी तक को ललकारता है।
जाहिर तौर पर असदुद्दीन ओवैसी किंग मेकर की भूमिका आज अदा करते नजर आ रहे हैं। अक्षय
क्योंकि बीते दिनों राहुल गांधी पर जो असदुद्दीन ओवैसी का अटैक रहा है वो सबसे ज्यादा चर्चित रहा है। जहां पर आप मौजूद, तैयारी है, सुबह हुई कि नहीं कांग्रेस दफ्तर में?
जी बिल्कुल बिल्कुल अंजना, देखिए मैं उस जगह हूँ जिसको अब कांग्रेस का नया वॉर रूम कहते हैं। हाँ, बारह तुगलक लेन जो राहुल गांधी का आवास है, अब वो सत्ता का केंद्र और रणनीतियों का केंद्र बन गया है कांग्रेस के लिए। और जहाँ कोई नहीं पहुँचता, जहाँ जब कोई नहीं पहुँचता तो आज तक पहुँचता। आप देख रहे हैं अभी भी स्याह अंधेरा है, सुबह हो रही है, थोड़ी झाड़ू और साफ सफाई हो रही है। अब देखना है कि कांग्रेस की उम्मीदों पर झाड़ू पड़ती है या वाकई में कांग्रेस की उम्मीदें जो है वो जगती है, क्योंकि काफ़ी उत्साहित कांग्रेस एग्जिट पोल के बाद नजर आ रही है। और आ, कहते हैं ना कि अब हवाएं करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। तो जनता फैसला करने वाली है और जो कांग्रेस को ये उम्मीद होगी, राहुल गांधी को ये उम्मीद होगी कि उनकी उनका दिया जो है वो रोशन करे rajasthan से लेके Telangana को। और जो कांग्रेस की उम्मीदें हैं, कांग्रेस की जो जो जीत है वो महारानी पर हावी हो, महारानी का प्लेन जो है पायलट जादू से उड़ा ले जाए और कांग्रेस का जादू चला <laughs> तो मध्य प्रदेश में मामा को भी का सुपड़ा साफ होगा और कमल जो है नाथ का खिलेगा और चावल वाले बाबा छत्तीसगढ़ में उनकी किसान झोली खाली करेंगे।
ठीक है,
पर बहरहाल राहुल गांधी पर भी जो है करो या मरो की स्थिति है, क्योंकि नरेंद्र मोदी से ज़्यादा सारा फोकस और स्पॉटलाइट राहुल गांधी पर है। और जैसे जैसे मूड बदलता है ना अंजना यहाँ तुगलक लेन में, वैसे वैसे हम आपको सारी अपडेट देंगे।
बिल्कुल। और शरद जैसे ही निकलती हैं वसुंधरा राजे त्रिपुरा सुंदरी मंदिर के लिए, हाथ उठाइएगा, हम फौरन तस्वीरों के लिए आपके पास आएंगे। और ये तमाम रिपोर्टर्स पर लागू है, कोई भी खबर हो, कोई नेता आपके पास पहुंचे तो फौरन हाथ उठाइएगा, हम आपके पास आएंगे। हिमांशु, दिए में जान बची है क्या बीजेपी में? क्योंकि एग्जिट पोल के अनुमानों ने थोड़ी मायूसी लाई है जहां आप खड़े हैं। हिमांशु।
अंजना, मैं आपको बता दूं कि बीजेपी का एक बहुत पुराना नारा था और अटल जी पूर्व प्रधानमंत्री हैं, उनका एक वाक्य था जिसको लेकर बीजेपी हमेशा कहती है कि फिर सवेरा हो सवेरा होगा और कमल खिलेगा। बीजेपी को पूरी उम्मीद है कि इन पांच राज्यों में से जो तीन राज्य हैं जहां उनकी वर्तमान में सरकार है, वहां पर एक बार फिर से वो सरकार बनाएंगे और Telangana के अंदर और मिजोरम में पार्टी मजबूत होगी। कल हमने बहुत से नेताओं से बात की एग्जिट पोल को लेकर, सबका ये कहना है कि देखिए एग्जिट पोल का जो सैंपल सर होता है वो बहुत कम होता है। हमको उम्मीद है, हमारे संगठन को उम्मीद है कि हम चुनाव जीतने जा रहे हैं। कांग्रेस का संगठन कहीं पर भी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है कि बीजेपी को टक्कर दे सके। वहां पर नेतृत्व की कमी दिखी और हमारे पास नेतृत्व है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा है और साथ में संगठन की दृष्टि से देखा जाए तो आज की राजनीति में अगर कोई चुनाव जिताने वाला चाणक्य जिसके बारे में कहा जाता है तो वो अमित शाह है।
ऐसे में बीजेपी को हराना बहुत मुश्किल है और यही बात सभी बीजेपी के तमाम नेता कह रहे हैं। उनका ये कहना है कि चुनाव तो वो नहीं हारने वाले हैं, हाँ थोड़ी सीटें जरूर कम हो सकती हैं पिछली दो हज़ार तेरह के मुकाबले में, लेकिन जिस तरीके से पार्टी ने अंदर खाने संगठन को लेकर साथ चलाया और अपने कार्यकर्ताओं की नाराजगी को दूर किया, rajasthan से लेकर मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, वो काबिल तारीफ है। और बीजेपी के बारे में ये कहा जाता है कि उनका संगठन बहुत मजबूत है और पीछे से आर एस एस का अगर साथ हो जाए तो फिर कहना ही कुछ और होता है। और मध्य प्रदेश में और छत्तीसगढ़ में आर एस एस बहुत मजबूत है और आर एस एस को एक हवा दी कांग्रेस के मैनिफेस्टो ने, जिसमें ये कहा गया कि संघ की शाखाएं जो हैं वो सरकारी दफ्तरों में नहीं लगाई जाएंगी। उसके बाद से ये कहा जा रहा है, हमारी भी मेरी खुद बात हुई आर एस एस के कई लोगों से, उन्होंने कहा कि ये एक ऐसा वाक्य था जिसने संघ के कार्यकर्ताओं को पूरी तरीके से इस चुनाव में झोंक दिया और सब पूरी तरीके से संघ मध्य प्रदेश में लगा। छत्तीसगढ़ में पार्टी को थोड़ी सी चिंताएं जरूर हैं क्योंकि वहां एम एस पी का मुद्दा या किसानों का मुद्दा और जोगी फैक्टर, जोगी के लिए कहा जाता था कि अजीत जोगी जब तक कांग्रेस में थे तब तक कांग्रेस को शहरी क्षेत्रों में जो है वो वोट नहीं पड़ता था, लेकिन इस बार वो अलग है तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को इसका फायदा जरूर मिलेगा, लेकिन सरकार अंत में जो है बीजेपी की बनेगी।
हम्म
Rajasthan में भी कुछ इसी तरीके का बीजेपी का मानना है। उनका कहना है कि वसुंधरा राजे का चेहरा बहुत मजबूत है, थोड़ी नाराजगी थी उसको लेकर अमित शाह ने पिछले तीन महीनों के अंदर जो काम किया और हर रैली में ये कहते थे कि आपकी नाराजगी किसी व्यक्ति से हो सकती है लेकिन पार्टी से नहीं हो सकती और पार्टी अगर जीतेगी तभी सरकार बनेगी।
हिमांशु, हाँ हिमांशु, हाँ हिमांशु, लेकिन दिलचस्प है जो शरद बता रहे थे, आखिरी की कुछ रैलियों में वसुंधरा राजे का नाम तक नहीं लिया जा रहा था, और वो इसीलिए क्योंकि अंदाजा हो चुका था कि रानी तेरी खैर नहीं, मोदी तुझसे बैर नहीं। लेकिन इन सब के बीच स्कोर कार्ड पर रखिए नजर, क्योंकि दो सौ तीस सीटें मध्य प्रदेश की हो, दो सौ हो rajasthan की, एक सौ उन्नीस हो Telangana की, या फिर नब्बे सीटें छत्तीसगढ़ की, चालीस Mizoram की। ये स्कोर कार्ड धीरे धीरे भागना शुरू होगा और सबसे पहले तेज, सटीक और याद रखिए विश्वसनीय नतीजे आपको आज तक पर मिलेंगे। लेकिन इससे पहले कि तमाम रिपोर्टर्स के पास मैं वापस रुख करूं और निकले वसुंधरा राजे मंदिर के लिए जहां पर वो पहुंचने वाली हैं, और माता मंदिर जहां शिवराज सिंह चौहान भी जा सकते हैं, आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं, क्योंकि इस चुनावी नतीजे पर क्या कुछ दांव पर है दोनों पार्टियों के लिए, इस रिपोर्ट में देखें।